हेलो गाइज मैं संतु जावरिया और आप देख रहे हैं अनुपम एजुकसन चेनल हमारे सिर्फ पर आपका हार्दिक हार्दिक स्वागत थे इस वीडियो के अंतरगत हम हाई स्कूल मुख्य परिच्छा 2022 के हिंदी और कक्छा टेंथ के प्रश्ण पत्र के जो अबजेक्टि के रश्णाकार कोन है तो सुर्षागर के रश्णाकार के चार आप संधिए हैं समय खर्चना हो असलिए में सीदे आंसर बता रहा हूं सूर्दास जो है सुर्षागर के रश्णाकार है उसके बाद में अगला कोशन है प्रवंचना का साब्दिक अर्थ क्या है तो कोशन के ओर चलते हैं तो करुण रस का जो है स्थाई भाव तो हमने देख लिया है सोख होता है लेकिन अगला कोशन है सहर के मुख चुराहे पर नेताजी स्वार्शन भोज की प्रतिमा लगवा दी गई ये किसके दवरा लगा दी गई प्रसाशनिक अधिकारी त्वारा इसक भोलानात का असल नाम क्या था तो भोलानात का असल नाम था तारे किस्वर नात तारे किस्वर नात था ये आपको धियानक ना है उसके बाद में अगला कोशन है हमारा सही जोड़ी से संबंद है तो सही जोड़ी में संस्कती का संबंद की से तो संस्कती है रीतुराज से उ इसमें आता है भवंतानद कोसल्यान ये इसका रैट अंसर होगा। उसके बाद मैं क्या लखता हूँ इसका जो है सरब वाला यहनंकी आपका अग्येrul आद में अधिक बोलने वाला क्या कहलाता है वाचाल। और उसके बाद में next question है प्रत्यएक चरण में 1616 मात्राईं होती है तो इस क्या चोपाई और नाचन जाने आंगन टेड़ा है ये ये इवाला है ये ये ल्कोगति है, आप जानते हैं नाचन जाने आंगन टेड़ा काफी सुना हुआ सब लोकुक्ती ही प्रिश्लित हैं, अगला कॉश्टन है सत्य असत्य से, सूर्दास लबाचारी जी के सिस्त है, तो बिल्कुर सत्य है, मूरत मदुर मनोहर देखी, पंक्ती में यमक अलंकार है, गलत है, क्योंकि म, म, म की बार-बार अउड़ती हो रही है, जहां कि सिवर्ण क कि अनुसार आचरन करना क्या कलाता है मलब करना न्याय सिल्ता कलाता है सत्य है और म्रदंग एक तरह का वादी अंत्र है सत्य है और एलेजा बे दियुती जापान की रानित्थी इसका अंसर आपको बताना है कन्फूजन में है इसलिए आपको धियानना है सत्य है असत्य ही बताना है और बिल्कुल बैसे मैरे सब सही होना चाहिए लेकिन फिर भी आप एक पर पन्फूम करने तो बेटर होगा और मुझे कमेंट में लिखकर जरूर बताएं किसका राइट अंसर क्या है दुख में न चा किला बसंत रात आने पर यह सई रहेगा लेखक स्वयम प्रकास जी का जन्म इंदोर में हुआ था सत्य है सत्य के वाले इंदोर आपको असमा अप्सन भनना है फादर कामिल बुलके की जन्म हुमी थी तो बेल्जियम और लेखी का मन्नू भंडारी का जन्म गाउं में हुआ कौन से गाव में तो रामपुर और सोलह छतो वाला घर रचना की है किसकी है तो सीव पूजन सहाई की और समास प्रकार होते हैं तो छे प्रकार होते हैं आपने पड़े हैं समास छे प्रकार होते हैं उसके बाद में सोठा छंद में चरण होते हैं चार उसके बाद में अगल कोशन एक सब्द एक वाक्ति से समय थे तो भगवान संकर की का धनोस किस ने तोड़ा था तो स्री रामजी द्वारा तोड़ा गया था सिता स्वयंबर के समय और कभी के अनुसार किस रितू की आभा अट नहीं रही फागुन की उपमा लंकार में कितने अंग होते हैं उपमा उपमें उपमान तीन अंग होते हैं खूब लड़ी मरदानी वहत्तो जहासी वाली राने थी आपने काफी प्रेखलित कहाने सुनी होगी कविदा सुनी होगी और सुधरकमा चुहान द्वारा लिखे गए और पूरी तरह वीर रज से उत्परो थे तो इसमें वीदस आएग और जापान के हिरोसिमा में कौन सा बम गिराया था तो आपको बता है जापान के हिरोसिमा में 6 अगस्त को परमाणों बम गिराया था और 9 अगस्त में नाका साकी में गिराया था धियान अखना यह जी के वाला कोशन भी है अब चला जाए किस तरह का वाक्य है इसमें भाव चुपा इसलिए भाव वाच वाक्य है भाव वाच अगला कुशन है जो आप देख पा रहे हैं इन अगले कुशन को हम विस्तार से बाद में लिखेंगे फिलाल समया भाव में आप क्यों प्रश्ण पत्र का वलोकन कर सकते हैं क्या क्या प्रश्ण आये थे और डेफिनेटली जिन जो चातर इसमें प्रश्ण में समिल थीवे थे उन्होंने अच्छे उनका प्रव्यू को अच्छा गया होगा और अच्छे नंबर प्राप्त होंगी क्योंकि प्रश्ण पत्र काफी सरल था तो इस तरह से आप इसमें गध्यान सब्रसंग सईत्व्याक्ष्याल कूच यह थी और application था और यह नहीं बनता हमारे इस वीडियो को देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवा साथियों जय हिन जय भारत